बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Hope you all are doing well. आप सब खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज जो हम लोगों ने टॉपिक स्टार्ट करना है वो है integer data. जी तो बात हम लोगों ने जो थी लास्ट वीडियो उसमें हम लोगों ने पढ़ी थी Data Types के बारे में, ठीक है। हम लोगों ने बात की कि डाटा टाइप क्या होता है, जिसमें हमने देखा कि जब भी हम वेरिएबल के नाम बनाते हैं, वेरिएबल्स को नाम देते हैं, तो हम उसको डिफ़ाइन करते हैं कि इस वेरिएबल ने किस टाइप के डाटा को स्टोर करवाना है, ठीक है। तो वेरिएबल ने किस टाइप के डाटा को अपने पास स्टोर करवाना है या फिर उसके ऊपर ऑपरेशंस किस किस तरह के लगेंगे, तो ये चीज़ें डिसाइड करती है डाटा टाइप। जो भी हम वेरिएबल की डाटा टाइप सेलेक्ट करें, जो भी वेरिएबल को हम बताएं कि इस वेरिएबल ने इस टाइप के डाटा को होल्ड करना है और फिर उसके मुताबिक उसके सेट ऑफ ऑपरेशंस उसके ऊपर अप्लाई होंगे, उस हिसाब से उसकी मेमोरी एलोकेट होगी। तो बेसिकली जो डाटा टाइप होती है वो डिफ़ाइन करती है कि आपका जो वेरिएबल है वो किस टाइप के डाटा को स्टोर करवाएगा, उसकी मेमोरी में कितनी स्पेस ऑक्यूपाई होगी, मेमोरी के अंदर वो कितनी स्पेस को एलोकेट करेगा, और डिफ़ाइन करता है कि इसकी लेंथ कितनी होगी डाटा स्टोर करने की, उस वेरिएबल की कैपेसिटी कितनी होगी, और इस तरह हम लोग डिफरेंट चीज़ें देखते हैं, ठीक है। और हम लोगों ने फिर उसी के अंदर एग्जांपल्स में आ, हम लोगों ने चार तरह की Data Types के बारे में पढ़ा, और वो चार तरह की Data Types जो थी वो थी आपके पास standard data type. Standard data type का मतलब ये हुआ कि वो पहले से ही लैंग्वेज में प्री डिफाइंड थी, ठीक है, वो पहले से लैंग्वेज में प्री डिफाइंड थी। अब उन चार तरह की Data Types में हम लोगों ने जो पहली डाटा टाइप को पढ़ा वो थी आपके पास integer data type, ठीक है। Integer data type जिसके बारे में हमने देखा कि वो वैल्यूज़, न्यूमेरिक वैल्यूज़ को स्टोर करवाती है। ऐसी डाटा टाइप जो कि वेरिएबल की फंक्शनैलिटी को इस तरह बनाती है कि उसने जस्ट न्यूमेरिक टाइप के डाटा को स्टोर करना है, ठीक है। तो उस डाटा टाइप को हम कहते हैं integer data type. आज बेसिकली हम लोगों ने integer data को बारे में पढ़ना है कि integer data होता क्या है और डिफरेंट जो Data Types हैं integer data को स्टोर करवाने के लिए या integer data, integer type के डाटा को स्टोर करवाने के लिए हमने उसको डिटेल में देखना है।
तो हम लोग अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली स्टार्ट करते हैं हम लोग इसकी डेफिनेशन से। Integer data. Integer data is the numeric value with no decimal point और फ्रैक्शन। Integer data आपकी कोई भी न्यूमेरिक वैल्यू होती है जिसके अंदर कोई भी डेसिमल पॉइंट या फ्रैक्शन नहीं होता। कोई भी ऐसी डाटा, कोई भी ऐसा न्यूमेरिक वैल्यू जिसके अंदर आपके पास किसी भी किस्म का कोई पॉइंट, डेसिमल या डेसिमल पॉइंट या फिर फ्रैक्शन ना हो, उस तरह के डाटा को हम कहते हैं ये डाटा integer data है। It includes both positive and negative values. Integer data के अंदर आपके पास दोनों तरह की वैल्यूज़ आ सकती हैं। वो इंटीजर पॉजिटिव वैल्यूज़ पे भी कंसिस्ट कर सकता है और नेगेटिव वैल्यूज़ पे भी कंसिस्ट कर सकता है। The minus sign minus is use to indicate negative value. अभी जो साइन आपके पास एक छोटा सा लाइन में, ये नेगेटिव वैल्यूज़ को इंडिकेट करने के लिए यूज़ होता है और इसको हम कहते हैं minus. If no sign is you in use, अगर कोई भी साइन यूज़ नहीं हो रहा, the value is positive by default. तो जो भी वैल्यू है वो बाय डिफ़ॉल्ट पॉजिटिव वैल्यू है। ठीक है, उसके बाद हम लोग अभी इसकी एग्जांपल देखते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास कुछ इंटीजर वैल्यूज़ है जैसे 50, 520, माइनस ट्वेंटी। तो ये सारी वैल्यूज़ जो सी हैं ये आपके पास integer data है जिसके अंदर किसी भी किस्म का पॉइंट नहीं है, कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, कोई फ्रैक्शन नहीं है, इसलिए हम इसको कहते हैं integer data. ठीक है, ये था हमारे पास integer data. अब जो हम लोगों ने बात करनी है वो है types of integer data. Types of integer data अब क्या हैं हम लोग उसको देखते हैं। C provides different types of integer data as follows. C हमें different types of integer data provide करता है। इसका मतलब इंटीजर वैल्यूज़ के लिए, इंटीजर टाइप के डाटा के लिए हमारे पास डिफरेंट Data Types हैं। ठीक है, जो कि हम लोग वेरिएबल की नेमिंग के दौरान या वेरिएबल को जब हम नेम देते हैं उसकी डाटा टाइप भी सिलेक्ट करते हैं वेरिएबल की डिक्लेरेशन में, तो हम लोग वहाँ पर इन Data Types को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो डाटा टाइप आती है that is int data type. ठीक है, सबसे पहले जो हमारे पास डाटा टाइप आती है उसको हम कहते हैं int data type. Int data type is use to represent integer values. ये किसे आ, के लिए यूज़ होती है? ये इंटीजर वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ होती है।
An integer variable stores a number with no fractional part. एक integer वेरिएबल स्टोर करता है उन नंबर्स को जिनके अंदर कोई भी फ्रैक्शनल पार्ट नहीं होता। ठीक है, इंटीजर वेरिएबल्स उन नंबर्स को स्टोर करता है जिनके अंदर कोई भी फ्रैक्शनल पार्ट नहीं होता, such as 11, 10, 25, etcetera. It takes 2 और 4 bytes in memory depending on the computer and compiler being used. Integer type के डाटा के लिए जो मेमोरी एलोकेट की जाती है वो 2 या 4 बाइट्स हो सकती है और 2 या 4 बाइट्स डिपेंड करता है ऑन द computer या फिर कंपाइलर जो भी उसके अंदर यूज़ हो रहा है। It takes 2 bytes in Turbo C plus plus. ये टर्बो सी प्लस प्लस के अंदर 2 बाइट कैरी करता है या 2 बाइट की स्पेस लेता है। And it ranges is from minus three two seven six eight to three two seven six seven तक। इसकी रेंजेस आ सकती हैं minus three two seven six eight से लेके plus three two seven six seven तक। ठीक है, integer data type के बारे में हम पहले बात कर लेते हैं। हमारे पास मैथ्स के अंदर ना बहुत ज़्यादा नंबर्स आते हैं। ठीक है, उन नंबर्स का काम क्या होता है, उन नंबर्स के साथ हम लोग अपनी कैलकुलेशंस को परफॉर्म करते हैं। वो नंबर्स हमें जो है काउंटिंग में हेल्प आउट करते हैं। वो नंबर्स हमें डिस्क्रीट वैल्यूज़ के लिए हेल्प आउट करते हैं। उन नंबर्स के साथ हम लोग कैलकुलेशंस परफॉर्म करते हैं। हमें एवरेज निकालनी हो, परसेंटेज निकालनी हो, किसी काउंटिंग करनी हो, स्क्वायर रूट लेना हो या फिर डिफरेंट कैलकुलेशंस परफॉर्म करनी हो, तो हम लोग नंबर्स की भी हेल्प लेते हैं, नंबर्स को यूज़ करते हैं। उन नंबर्स को अंदर ना अब बहुत डिफरेंट टाइप्स के नंबर्स होते हैं। जैसे कुछ नंबर्स होते हैं जिनके अंदर आपके पास डेसिमल पॉइंट्स नहीं होता, जस्ट वो सिंपल डिजिट बेस्ड होते हैं। जैसे वो टू टू थ्री, थ्री से फोर, फोर डिजिट बेस्ड भी हो सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे नंबर्स को हम लोग इंटीजर्स का नाम देते हैं। ठीक है, वो अब उनकी क्वांटिटी बढ़ भी सकती है, वो 4 5 6 6 डिजिट्स भी हो सकते हैं, 7 भी हो सकते हैं, लेकिन उनके अंदर खासियत ये होती है कि कोई भी डेसिमल पॉइंट नहीं आता। ठीक है, अब उन नंबर्स का काम क्या होता है, वो नंबर्स हमें कैलकुलेशन में हेल्प आउट करते हैं। किसी की वैल्यूज़ निकालनी हो, जैसे हम लोगों ने किसी के बारे में डाटा रखना हो तो हम उसके नंबरिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। हमें किसी ख़ास किस्म का, जैसे हम लोगों ने आ, करना हो कि कैलकुलेशन या एज वाइज देखना हो तो भी वो हेल्प आउट करते हैं। आ, जब आप परसेंटेज निकालते तो भी आपको नंबर्स की आ, मदद लेनी पड़ती है। अब उन नंबर्स जिसके अंदर किसी भी किस्म के पॉइंट या डेसिमल या फ्रैक्शंस नहीं आते, ऐसे नंबर्स को हम नाम देते हैं इंटीजर वैल्यूज़ का, उनको हम कहते हैं इंटीजर नंबर्स। ठीक है, हम ऐसे क्या करते हैं, हम लोग जो भी वेरिएबल प्रोग्रामिंग के दौरान बनाते हैं या उसको डिक्लेयर करते हैं, उसका नाम रखते हैं, अगर हम उस वेरिएबल की जो डाटा टाइप है, यानी कि उसको हम डिफ़ाइन करें कि उस वेरिएबल के अंदर जस्ट ऐसे नंबर्स आएँ जिसके अंदर फ्रैक्शंस, फ्रैक्शन पार्ट ना हो, जिसके अंदर डेसिमल पॉइंट्स वाले नंबर्स ना आएँ, तो उन नंबर्स के लिए उस वेरिएबल को उस तरह बनाने के लिए हम जो डाटा टाइप यूज़ करते हैं वो होती है इंट डाटा टाइप। ठीक है, वो क्या होती है, वो होती है इंट डाटा टाइप। अब उन नंबर्स की एग्जांपल आपको पता है, कोई भी, कोई भी नंबर्स ले लें जो कि आपके प्लस में भी हो सकते हैं, वो आपके माइनस में भी हो सकते हैं। ठीक है, जो प्लस में भी हो सकते हैं, माइनस में भी हो सकते हैं, लेकिन वो पॉइंट्स में फ्रैक्शन फॉर्म में नहीं होंगे, वो आपके डेसिमल फॉर्म में नहीं होंगे। ठीक है, तो वो जस्ट होंगे आपके पास नंबर्स की फॉर्म में। डिजिट प्लेसेस ज़्यादा हो सकती हैं, लेकिन पॉइंट्स डेसिमल फ्रैक्शंस के अलावा जो हैं नहीं होंगे। ठीक है, अब उन नंबर्स के लिए जो आप डाटा टाइप यूज़ करते हैं वो है इंट डाटा टाइप। अब होता क्या है, जब आप किसी भी वेरिएबल की टाइप इंट रख दें तो उसके अंदर आपके पास जो नंबर्स या डाटा आएगा वो इंटीजर बेस आएगा। इंटीजर बेस आएगा, इसका मतलब उसके अंदर प्लस और माइनस की वैल्यूज़ भी आ सकती हैं, लेकिन उसके अंदर पॉइंट्स, डेसिमल या फ्रैक्शन पार्ट नहीं आएगा। अब जब उनको आपने डिक्लेयर कर दिया, मेमोरी की बात करते हैं तो मेमोरी स्पेस जो वो एलोकेट करेगा तो वो अब डिपेंड करता है आपके computer के ऊपर या फिर आपके कंपाइलर के ऊपर, जो भी कंपाइलर आप यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, आ, वो डिपेंड करता है आपके computer या फिर कंपाइलर के ऊपर। डिपेंड क्या करता है कि जो भी आप डाटा टाइप रखवा रहे हैं उसने मेमोरी में कितनी स्पेस एलोकेट करनी है, मेमोरी में जाके उसने कितनी स्पेस लेनी है। ठीक है, जो भी आप चीज़ रखवा रहे हैं, जो भी computer में आप वर्किंग कर रहे हैं, वो मेमोरी में जाके कोई ना कोई स्पेस तो ले रहा है ना, वो किसी किसी ना किसी स्पेस को ऑक्यूपाई कर रहा है। तो जब आप वेरिएबल की डाटा टाइप इंट रखवाते हैं तो आपकी जो कंपाइलर होता है computer के अंदर, जो भी कंपाइलर आप यूज़ कर रहे होते हैं, वो कैलकुलेट करता है कि इस इंट टाइप के वेरिएबल ने मेमोरी में कितनी स्पेस एलोकेट करनी है। ठीक है, वो देखता है कि आपने कितनी स्पेस एलोकेट करनी है।
तो अब डिपेंड करता है कंपाइलर के ऊपर कि उसने कितनी स्पेस, कितनी मेमोरी स्पेस एलोकेट करनी है। अब हर computer में सी लैंग्वेज के लिए डिफरेंट कंपाइलर्स यूज़ होते हैं, ठीक है। अब कंपाइलर्स में से सबसे पहले एक आपके पास आईडीई या फिर कंपाइलर एग्जांपल है, जैसे एक टर्बो सी प्लस प्लस है, ठीक है। ये कंपाइलर है, ये सी लैंग्वेज को, अ, जो है एग्जीक्यूट करवाने के लिए, सी प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट रन करवाने के लिए यूज़ होता है। अब इस सॉफ्टवेयर या इस, अ, कंपाइलर की हेल्प जब हम लोग हेल्प लेंगे तो इंटीजर्स के लिए मेमोरी के अंदर टू बाइट स्पेस एलोकेट होगी, ठीक है। अगर आप इस, अ, कंपाइलर की बात करें तो ये क्या करेगा, मेमोरी में टू बाइट स्पेस जो है एलोकेट करेगा उस वेरिएबल की जिसकी डाटा टाइप इंट होगी, ठीक है। तो, अ, ये अब डिपेंड करता है कि आप कौन सा कंपाइलर यूज़ कर रहे हैं और उस कंपाइलर ने, अ, जो है मेमोरी स्पेस किस हिसाब से एलोकेट करनी है। उसके बाद बात की थी कि अब कंपाइलर ने टू बाइट्स एलोकेट किए, उसके बाद रेंज की बात आ जाती है कि रेंज जो सी है वो कितने नंबर्स पे कंसिस्ट करनी चाहिए। और अगर लास्ट वीडियो में जो बात की थी डाटा टाइप की, उसमें हमने कहा था कि जो वेरिएबल्स हैं उनकी खास रेंज ऑफ वैल्यूज़ होती हैं। इसका मतलब उस रेंज ऑफ वैल्यूज़ के अंदर रहते हुए वो अपनी वैल्यूज़ को यूज़ करेगा या उस रेंज ऑफ वैल्यूज़ के अंदर रहते हुए वैल्यूज़ को उसके अंदर स्टोर करवाएगा। Integer data type की जब बात करते हैं तो हमारे पास जो रेंज ऑफ वैल्यूज आती है वो होती है minus three two seven six eight से लेके थ्री टू सेवन सिक्स सेवन तक। इसका मतलब जो भी वैल्यूज़ आप रखवाते हैं वो इस रेंज के दरमियान होनी चाहिए, ठीक है। अगर माइनस टर्म्स में जाएँ तो वो three two seven six eight से पीछे ज़्यादा निकलनी नहीं चाहिए, और अगर आप पॉजिटिव की बात करें तो three two seven six seven से एक्सीड नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो ये थे आपके पास इंट डाटा टाइप। उसके बाद हमारे पास जो सेकेंड डाटा टाइप है जो integer डाटा को स्टोर करवाती है वो है आपके पास शॉर्ट डाटा टाइप, ठीक है। उसका नाम है शॉर्ट डाटा टाइप। शॉर्ट का काम क्या होता है? Short data type is use to store integer values. Short data type का भी काम यही होता है कि इसने भी integer वैल्यूज़ को स्टोर करना है। It takes two bytes in memory. ये भी कंपाइलर जब कंपाइल करता है तो शॉर्ट डाटा टाइप के लिए भी टू बाइट मेमोरी स्पेस को ही रिजर्व करता है या एलोकेट करता है। Its range is from minus two की पावर फिफ्टीन से लेकर टू की पावर फिफ्टीन तक, माइनस वन। इसकी जो रेंज है वो इन दोनों के दरमियान है। अगर नेगेटिव वैल्यूज़ है तो माइनस टू की पावर फिफ्टीन से लेके टू की पावर प्लस फिफ्टीन तक माइनस वन यहाँ तक जो इसकी रेंज है वो लाई करती है। यानी कि इनके दरमियान जो है इसकी शॉर्ट डाटा टाइप की जो वैल्यूज़ है, शॉर्ट डाटा टाइप जब हम यूज़ करेंगे तो जो वैल्यूज़ हम असाइन करेंगे वेरिएबल को वो इनके दरमियान आ सकती है। ठीक है, it means that the valid value is from, तो इसका मतलब जब वैलिड वैल्यू की बात करें तो वो इसके दरमियान आएगी। The short data type is also called short int. इसका मतलब ये हुआ कि जो शॉर्ट डाटा टाइप है एक्चुअल में इसको हम लोग एक और नाम भी दे सकते हैं, that is called short int. ठीक है, इसको हम शॉर्ट इंट का नाम भी दे सकते हैं। शॉर्ट डाटा टाइप एक ऐसी डाटा टाइप है जो कि आपको, आपके वेरिएबल्स को के अंदर इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करवाती है, मेमोरी के अंदर टू बाइट की स्पेस एलोकेट करती है। इसकी जब हम रेंज की बात करें या रेंज ऑफ वैल्यूज़ की बात करें तो माइनस टू की पावर फिफ्टीन से लेके टू की पावर फिफ्टीन तक लाई करती है। इसका मतलब इसके अंदर जो वैलिड वैल्यूज़ आएंगी वो minus three two seven six eight से लेके वो three two seven six seven के दरमियान वैल्यूज़ को अपने अंदर स्टोर करवा सकती है या वेरिएबल्स के अंदर स्टोर करवा सकती है। फिर हम लोग ने एक और चीज़ देखी कि जो शॉर्ट डाटा टाइप है उसको हम लोग शॉर्ट इंट का नाम भी दे सकते हैं, हम उसको शॉर्ट इंट भी कहते हैं। उसके बाद आपके पास आती है थर्ड डाटा टाइप जो कि इंटीजर डाटा के स्टोर करवाती है, that is unsigned int data type. उसको हम कहते हैं unsigned int data type. Unsigned int data type कौन सी होती है? Unsigned int data type is used to store only positive integer values. ये ऐसी डाटा टाइप होती है जिसके अंदर जस्ट आप पॉजिटिव टाइप के इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करवा सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? आपने कहा कि जो इंटीजर वैल्यूज़ होती हैं, इंटीजर वैल्यूज़ उसके अंदर आप पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वैल्यूज़ की बात करते हैं। ठीक है, वैल्यूज़ होनी चाहिए, पॉजिटिव भी हो सकती है नेगेटिव भी हो सकती है, लेकिन वो फ्रैक्शन या डेसिमल पे कंसिस्ट नहीं करनी चाहिए। ठीक है, वो ना तो फ्रैक्शन हो सकती है ना डेसिमल, जस्ट पॉजिटिव या negative. Unsigned int data type की जब हम बात करते हैं तो आपकी जो डाटा वैल्यूज़ होंगी जो वेरिएबल के अंदर आप रखवाएंगे वैल्यूज़, वो आपकी जस्ट पॉजिटिव इंटीजर वैल्यूज़ होंगे। It takes two bytes in the memory, ये भी मेमोरी में जस्ट टू बाइट कैरी करता है, टू बाइट्स ऑक्यूपाई करता है स्पेस को।
Its ranges is from zero to two की पावर सिक्सटीन माइनस वन। इसकी जो रेंज है वो है ज़ीरो से लेके टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन। अब ये ज़ीरो से क्यों स्टार्ट हुआ? क्योंकि हमने कहा था कि जो अनसाइंड इंट डाटा टाइप है इसके अंदर just positive integer value store हो सकती हैं, ठीक है, इसके अंदर नेगेटिव इंटीजर वैल्यू स्टोर नहीं हो सकती। It means that the valid value is from zero to six five five three five. इसका मतलब जो वैलिड वैल्यूज़ हैं, जो कि वैल्यूज़ इसके अंदर स्टोर हो सकती हैं, वो जस्ट हो सकती हैं ज़ीरो से लेके six five three, six five five three five तक, ठीक है। इसका मतलब इस, इन दोनों रेंज के दरमियान, मतलब सिक्स से लेके six five five three five के दरमियान जो वैल्यूज़ होंगी वो अनसाइंड इंट डाटा टाइप के अंदर स्टोर होंगी। The unsigned int is also called unsigned. Unsigned int को हम एक और नाम भी देते हैं, that is also called unsigned, ठीक है, इसको हम अनसाइंड भी कहते हैं। अनसाइंड इंट डाटा टाइप ऐसी डाटा टाइप है जिसके अंदर हम लोग इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करते हैं, लेकिन सिर्फ उन इंटीजर वैल्यूज़ को जिनकी जो कि पॉजिटिव वैल्यूज़ होंगी। पॉजिटिव इंटीजर वैल्यूज़ जस्ट आप unsigned int data type variables के अंदर स्टोर करवा सकते हैं। ये भी मेमोरी के अंदर जस्ट टू बाइट की स्पेस लेगी और इसकी जो रेंज होगी वह होती है ज़ीरो से लेके टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन तक, ठीक है, क्योंकि ये पॉजिटिव से स्टार्ट होती हैं, पॉजिटिव वैल्यूज़ को स्टोर करवाती हैं, तो ज़ीरो से लेके टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन तक सारी पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं, ये उतने डाटा को स्टोर करवाती है। इट मीन्स और इसकी जो वैल्यूज़ होंगी वो रेंज करती हैं वो ज़ीरो से लेके six five five three five के दरमियान की जो भी वैल्यूज़ होंगी इसको स्टोर करवाएगी। और अनसाइंड इंट को हम एक और नाम देते हैं, दैट इज़ कॉल्ड अनसाइंड। उसके बाद हमारे पास आती है next data types, next data int data types, that is long data type. Long data type क्या होती है, कौन सी होती है? Long data type is used to store large integer values. Long data type क्या करती है, ये स्टोर करवाती है लार्ज इंटीजर वैल्यूज़ को, ठीक है। Long data type is used to store large integer values. ऐसी इंटीजर वैल्यूज जो कि लार्ज हों उनको स्टोर करवाती है। It takes four bytes in memory. ये मेमोरी में चार बाइट की स्पेस को रिजर्व करवाती है। कंपाइलर जब देखता है कि इंट ये लॉन्ग डाटा टाइप है, इसका मतलब उसने मेमोरी में जो स्पेस एलोकेट करनी है वो अप टू फोर बाइट्स होगी, ठीक है। Its range is from minus two one four seven four eight three six four eight to Two one four seven four eight three six four seven. Long है, इसने लार्ज इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करवाना है, इसलिए इसकी जो रेंज है वो भी ज़्यादा होगी। मेमोरी स्पेस ने फोर बाइट की स्पेस ऑक्यूपाई करनी है, ठीक है, तो इसकी रेंज इन दोनों वैल्यूज़ के दरमियान की होगी। The long is also called long int. Long को हम लोग लॉन्ग इंट भी कहते हैं, ठीक है। लॉन्ग इंट ऐसी data type, long data type ऐसी डाटा टाइप जिसने लार्ज इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करवाना है, उसको हम कहते हैं लॉन्ग डाटा टाइप। अब इसने जब कंपाइलर देखता है लॉन्ग टाइप की डाटा टाइप है तो उसने मेमोरी के अंदर फोर बाइट रिजर्व कर दिए और इसकी जो रेंज ऑफ वैल्यूज़ है वो इन दोनों वैल्यूज़ के दरमियान में लाई करती हैं, ठीक है। आ, जो लॉन्ग है उसको हम लोग एक और नाम देते हैं, दैट इज़ लॉन्ग इंट, ठीक है, इसको हम लॉन्ग इंट का इंट का भी नाम देते हैं। उसके बाद आती है हमारे पास फिफ्थ डाटा, integer data के लिए डाटा टाइप, वो होती है अनसाइंड लॉन्ग डाटा टाइप। पहले हमने पढ़ी इंट डाटा टाइप, फिर देखी शॉर्ट डाटा टाइप, फिर अनसाइंड, फिर लॉन्ग, और अब हमारे पास आ रही है fifth one, that is unsigned long data type. Unsigned long data type is used to store large positive integer values. ये ऐसी डाटा टाइप है जो कि अनसाइंड और लॉन्ग दोनों की प्रॉपर्टीज़ को होल्ड करती है। अनसाइंड की प्रॉपर्टी इसलिए होल्ड करती है कि इसके अंदर जस्ट पॉजिटिव वैल्यूज़ आ सकती हैं, और लॉन्ग डाटा टाइप इसलिए होल्ड करती है कि ये लार्ज इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करवा सकती है, ठीक है। तो अनसाइंड लॉन्ग डाटा टाइप ऐसी डाटा टाइप जिसके अंदर आपके पास जो वेरिएबल्स होंगे वो लार्ज अमाउंट में भी होंगे और जस्ट पॉजिटिव वैल्यूज़ लाई होंगी, ठीक है, जस्ट पॉजिटिव वैल्यूज़ होंगी और लार्ज अमाउंट में large number, large positive integer values होंगी वो इस डाटा टाइप के वेरिएबल्स के अंदर स्टोर होंगी। मेमोरी जो कंपाइलर इसके लिए एलोकेट करेगा वो अप टू फोर बाइट पे कंसिस्ट करती है, ठीक है, यानी कि जो कंपाइलर इसके लिए मेमोरी रिजर्व करवाएगा, मेमोरी एलोकेट करवाएगा, वो अप टू फोर बाइट होगी। इस रेंज इज़ फ्रॉम, अब इसकी जो रेंज होगी वो ज़ीरो से स्टार्ट होगी। क्यों? क्योंकि ये अनसाइंड है, पॉजिटिव वैल्यूज़ को होल्ड करेगा, इसलिए इसकी जो रेंज होगी वो ज़ीरो से स्टार्ट होके जाएगी four two nine four nine six seven two nine five तक, ठीक है। द अनसाइंड लॉन्ग को हम लोग एक और नाम देते हैं, unsigned long is also called unsigned long int, ठीक है, इसको एक और नाम देते हैं अनसाइंड लॉन्ग इंट का।
Unsigned long data type ऐसी डाटा टाइप जिसके अंदर अनसाइंड डाटा टाइप और जो है लॉन्ग डाटा टाइप दोनों की प्रॉपर्टीज़ लाई करती हैं। इसके अंदर अनसाइंड की वजह से जस्ट पॉजिटिव वैल्यूज़ आएंगी और लॉन्ग डाटा टाइप की वजह से इसके अंदर लार्ज इंटीजर वैल्यूज़ आएंगी। मेमोरी स्पेस ये फोर बाइट एलोकेट करेगा, ये फोर बाइट की मेमोरी स्पेस ऑक्यूपाई करेगा और जो है इसकी जो रेंज है वो लाई करती है ज़ीरो से लेके four two nine four nine six seven two nine five range तक, ठीक है। और इसको हम लोग को एक और नाम देते हैं, that is unsigned, unsigned long int. तो बेसिकली हमारे पास ना एक टेबल uh, आपको नज़र आ रहा होगा जिसके अंदर सारा ओवरव्यू है, ठीक है। अब इस टेबल में अगर आप देखें तो आपके पास data size, data type, data types हैं, उसके बाद साइज़ इन बाइट्स है और उसकी डिस्क्रिप्शन है डिटेल में, ठीक है। हम लोगों ने बात की कि जो इंटीजर टाइप का डाटा होता है वो क्या करता है, वो न्यूमेरिक वैल्यूज़ को स्टोर करवाता है और उसके अंदर किसी भी किस्म की डेसिमल वैल्यूज़ या फिर फ्रैक्शनल वैल्यूज़ नहीं आती, ठीक है। उसके अंदर आपके पास वैल्यूज़ आ सकती हैं तो पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यूज़ आ सकती हैं। पॉजिटिव वैल्यूज़ आएंगी तो उसके साथ अगर कोई साइन ना होगा तो हमें समझ आ जाएगी कि जी ये वैल्यू पॉजिटिव है, प्लस है पॉजिटिव में बाय डिफ़ॉल्ट, और नेगेटिव के लिए माइनस साइन का होना ज़रूरी है। माइनस साइन इंडिकेट करता है जी ये जो वैल्यू है वो है नेगेटिव में। फिर हमने एग्जांपल्स देखी, टेन, फाइव ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी, ये सारी एग्जांपल्स हैं इंटीजर टाइप की डाटा की। फिर हमने उसकी एग्जांपल्स देखी, नेक्स्ट में उसकी सॉरी टाइप्स देखी। इंटीजर डाटा की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास फाइव टाइप के Data Types आती हैं। फाइव टाइप के ऐसे डाटा टाइप जो कि इंटीजर टाइप के डाटा को होल्ड करती हैं। इंटीजर टाइप के डाटा का मतलब क्या हुआ कि उसके अंदर आपके पास डेसिमल या फ्रैक्शन वैल्यूज़ नहीं आ सकती, ठीक है। तो हम लोगों ने सबसे पहले बात की, हमारे पास फर्स्ट टाइप थी that is int data type. Int data type ऐसी डाटा टाइप जो कि आपके पास, जो कि इंटीजर टाइप के वैल्यूज़ को होल्ड करती है, इंटीजर टाइप की वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट करवाती है। और इस तरह की डाटा टाइप इंटीजर जो वेरिएबल्स होते हैं उसके अंदर हम लोग नंबर्स को स्टोर करते हैं जिसके अंदर किसी भी किस्म का कोई भी फ्रैक्शन या डेसिमल पॉइंट नहीं आता। और जब इसकी स्पेस की बात की जाए तो ये टू बाइट की स्पेस ऑक्यूपाई करती है और जो आपका कंपाइलर है ये उस पर डिपेंड करता है कि कंपाइलर टू बाइट की स्पेस को ऑक्यूपाई करवाएगा या फिर फोर बाइट की स्पेस को।
और ये आपके सॉफ्टवेयर पे भी डिपेंड करता है कि कंपाइलर आप किस टाइप का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। टर्बो सी प्लस प्लस की जब बात करें तो वो टू बाइट स्पेस एलोकेट करवाता है इंट टाइप के डाटा के लिए, और इसकी जो वैल्यू अरेंज करती है वो minus three two seven six eight से लेकर three two seven six seven तक एलोकेट करवाती है मेमोरी। फिर हमारे पास आती है next, that is short data type. Short data type क्या करती है, ये आपका डाटा स्टोर करवाती है इंटीजर वैल्यूज़ का। मेमोरी के अंदर ये भी टू बाइट स्पेस को एलोकेट करती है, टू बाइट मेमोरी स्पेस को लेती है, और इसकी जो रेंज होती है वो माइनस टू की पावर फिफ्टीन से लेके टू की पावर फिफ्टीन माइनस वन तक होती है। सेम एज आपके पास जिस तरह इंट की होती है वैसे ही आपके पास शॉर्ट की होती है। शॉर्ट को हम एक और नाम देते हैं शॉर्ट डाटा टाइप को, उसको हम कहते हैं शॉर्ट इंट। उसके बाद हमारे पास थर्ड डाटा टाइप आती है, that is unsigned int data type. Unsigned int data type ऐसी डाटा टाइप होती है जिसके अंदर हम लोग जस्ट पॉजिटिव इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करवाते हैं। पॉजिटिव इंटीजर वैल्यूज़ का मतलब ये हुआ कि इसके अंदर किसी भी किस्म की नेगेटिव इंटीजर वैल्यू नहीं आ सकती। ये भी मेमोरी जो स्पेस लेते हैं वो टू बाइट स्पेस एलोकेट करते हैं, मेमोरी स्पेस टू बाइट लेते हैं, और इसकी जो रेंज होती है उसको होती है ज़ीरो से लेके सिक्स फाइव फाइव थ्री फाइव तक। इसको जो हम नाम देते हैं अनसाइंड इंट डाटा टाइप को, इसको हम जस्ट अनसाइंड भी कह सकते हैं। फिर हमारे पास आती है fourth data type, that is long data type. इसमें क्या होता है, इसमें हमारे पास जो डाटा होता है वो लार्ज इंटीजर वैल्यूज़ पे कंसिस्ट करता है, जो कि मेमोरी स्पेस फोर बाइट तक कैरी करती है, फोर बाइट तक एलोकेट करती है। इसकी जो रेंज होती है वो लाई करती है minus two one four seven four eight three six four eight से लेके two one four seven four eight three six four seven तक। इसको हम एक और नाम देते हैं दैट इज़ लॉन्ग इंट। उसके बाद हमारे पास लास्ट डाटा टाइप आती है that is unsigned long. Unsigned long data type क्या करती है, ये आपके पास स्टोर करवाती है वैल्यूज़, पॉजिटिव इंटीजर वैल्यूज़, वो भी लार्ज नंबर में, क्योंकि इसके अंदर आपके पास अनसाइंड डाटा टाइप और लॉन्ग डाटा टाइप दोनों की प्रॉपर्टीज़ आती हैं। इसकी जो स्पेस एलोकेट होती है वो होती है फोर बाइट इन मेमोरी, और इसकी जो रेंज होती है वो होती है ज़ीरो से लेके four two nine four nine six seven two nine five तक, और इसको हम एक और नाम देते हैं दैट इज़ लॉन्ग इंट।
सो, ये था हमारे पास integer type data. Integer data क्या होता है, इंटीजर टाइप डाटा के लिए हम जो Data Types यूज़ करते हैं वो कौन कौन सी हम लोगों ने डिस्कस की। होप सो आपको वीडियो के अच्छे से समझ आ गई होगी। किसी भी किस्म की कोई क्यूरी हो then you may ask. Take care, अल्लाह हाफिज़।
वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।